हेलो दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं steam boiler से मावा खोआ बनाने का प्लांट। दोस्तों, यह वीडियो उन लोगों के लिए है जो दूध का बिजनेस करते हैं या दूध से किसी भी प्रकार की मिठाई बनाने का कार्य करना चाहते हैं। यदि आप भी हमारा ये प्लांट लगवाना चाहते हैं तो नीचे दिए गए हमारे नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। यह Jaipur steam energy company के द्वारा लगाया गया है। इस प्लांट में चार ऑटोमेटिक व एक मैनुअल दोनों तरह की कढ़ाइयाँ लगाई गई हैं, जिन्हें steam boiler से ऑपरेट किया जा रहा है। यह इन कढ़ाइयों को मावा खोआ बनाने के काम में लिया जाता है। यह स्टीम से चलने वाली कढ़ाई है। इसके लिए steam boiler की ज़रूरत पड़ती है। एक ऑटोमेटिक कढ़ाई में आप एक बैच में बीस लीटर दूध का मावा बीस मिनट में आसानी से बना सकते हैं। इन कढ़ाइयों में पलटों की सहायता से दूध घूमता रहता है, जिससे दूध कढ़ाइयों में नहीं लगता। हमारे पास एक कढ़ाई से लेकर सभी प्रकार के boiler bhatti उपलब्ध हैं, जिसे आप मावा खोआ, पनीर पेठा, रसगुल्ला, बूरा का प्लांट, गुड़ का प्लांट, कैंडी प्लांट आदि सभी कार्य कर सकते हैं। इस प्लांट की सहायता से आपका ईंधन और समय दोनों की बचत होगी, जिससे आप कम समय और कीमत में अधिक उत्पादन कर सकते हैं, जिससे आपका मुनाफा भी अधिक होगा और आपका बिजनेस भी और अधिक बढ़ेगा। इस बॉयलर में ईंधन की बचत होती है। सौ लीटर दूध का मावा खोआ बनाने में सिर्फ तेईस किलो लकड़ी लगेगी। बॉयलर लकड़ी, गैस या सोलर से चला सकते हैं। बॉयलर सभी उद्योग में लगा सकते हैं जहां हीट वेस्ट टीम की आवश्यकता होती है। यदि आप डेयरी दुग्ध उद्योग से जुड़े हुए हैं या दूध से मिठाई बनाने का बिजनेस करना चाहते हैं या आपको अपने उत्पाद बढ़ाने के प्रोडक्शन हेतु किसी भी प्रकार की steam boiler व कढ़ाइयों की आवश्यकता है तो हमसे संपर्क करें। हमारी और अधिक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें और उन लोगों के पास शेयर करें जो इस बिज़नेस से जुड़े हुए हैं या ऐसा बिज़नेस करना चाहते हैं।